हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे चैनल पे ईवीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। तो स्वास्थ्य और स्वच्छता एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगों के सीटेट के सिलेबस में दिया गया है। तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक हो जाता है, इसलिए हम लोग इसको दो तीन पार्ट में करेंगे। तो आज हम लोग पार्ट वन लेके आए हैं। जितने भी क्वेश्चन है वो N C E R T based question है और प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि आज कौन-कौन सा क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्वासियोरकर नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो देखिए, एक क्वासियोरकर नामक जो रोग होता है वह बच्चों में होता है। यह होता है प्रोटीन के कारण। प्रोटीन की अगर कमी हो जाती है बच्चों में तो उनकी जो बच्चों की जो शरीर होती है वो विकृत हो जाती है, उसको हम लोग बोलते हैं क्वासियोरकर रोग। जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो हमें गेहूं, चावल, फल से प्राप्त होता है। वहीं अगर विटामिन की बात कर लें तो विटामिन हमें अनाज से, फल से प्राप्त होता है। आयोडीन जो होता है वो हमें समुद्र से प्राप्त होता है और आयोडीन की कमी से जो होता है घेंघा रोग हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, वन का ऑप्शन नंबर टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सुमेलित कीजिए। देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि घर घरेलू चीज़ें जो होती हैं वो उपचार में कैसे यूज होती हैं, यह सीटेट का फेवरेट क्वेश्चन होता है। तो हम लोग देख लेते हैं कटे हुए घाव पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं। इधर ऑप्शन दिए गए हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि जब हमें घाव लगती है, चोट लगती है, तो हम लोग क्या करते हैं, हल्दी का चूड़ा लगाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। दूसरा है कि सामान्य ज्वर, जब हमें स्वा-, जब हमें सामान्य ज्वर होती है तो हम क्या करते हैं, मेथी के बीज की चाय बनाते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। जब हमें आँख की सूजन होती है तो घरों में क्या होता है, ताज़े धनिए के जो बीज होते हैं उसका यूज किया जाता है। तो सी का ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। और जब भी दांत का दर्द होता है तो उसके लिए हींग का चूर्ण यूज करते हैं। तो इस हिसाब से आपका डी का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। तो हम लोग देख लेते हैं टू थ्री वन फोर, ये हमारा सीक्वेंस आ रहा है। तो ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि ये चीज़ें जो होती हैं वो एग्जाम में बार-बार पूछते हैं इन चारों ऑप्शन से कि कैसे कैसे किससे हम घरेलू उपचार करते हैं अपना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किस विटामिन की कमी से घाव से रक्त बहना नहीं रुकता है? ऑप्शन देख लेते हैं, ए, बी, सी और के। तो देखिए, जो विटामिन के है अगर उसकी कमी हो जाए तो जो घाव होता है उससे जो रक्त होता है वह बहना नहीं रुकता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। अगर विटामिन ए की बात करें तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। और अगर विटामिन बी की बात करें तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है।
और अगर विटामिन सी की बात करें तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, जिससे हमारे दांतों और मसूड़ों से रक्त आने लगता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है चूहों द्वारा फैलने वाला रोग। अब चूहों द्वारा फैलने वाली रोग की अगर बात करें तो कौन सा है? ऑप्शन देख लेते हैं, चेचक, मलेरिया, प्लेग, तपेदिक। तो देखिए जो चूहे द्वारा जो फैलने वाला रोग होता है वो होता है प्लेग। इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। जो चेचक होता है, ये चेचक जो होता है वो वायरस से होता है, और जो आपका तपेदिक होता है वो बैक्टीरिया से होता है। वायरस मतलब विषाणु और बैक्टीरिया मतलब जीवाणु से होता है। लेकिन जो मलेरिया रोग होता है वो क्या होता है? मादा एनाफिलीज जो मच्छर होता है उससे होता है। मादा एनाफिलीज मच्छर के प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम नामक बैक्टीरिया से ये मलेरिया आपका डिजीज़ होता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से किस से कुनैन नामक दवा प्राप्त होती है? देखिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था मलेरिया टॉपिक के बारे में अलग से, उसमें हम लोग कुनैन नामक दवा के बारे में काफ़ी अच्छे से डिस्कस किए हुए हैं, तो आप लोग उसको देख सकते हैं। तो जो कुनैन नामक दवा होती है वो मलेरिया के जब जब मलेरिया की जब बीमारी होती है तो उसके इलाज में कुनैन नामक दवा यूज़ होती है, जो कि सिनकोना के प्लांट से निकाली जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। मलेरिया के डिजीज़ में सिनकोना प्लांट से कुनैन नामक दवा प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रोटीन का सर्वोत्कृष्ट स्रोत है। ऑप्शन देखते हैं, दूध, मांस, सोयाबीन, अंडा। तो देखिए प्रोटीन तो हमें दूध से भी मिलती है, मांस से भी मिलती है, सोयाबीन और अंडे से भी मिलती है। लेकिन अगर इन चारों में बात कर लें कि सबसे ज़्यादा किससे मिलती है तो वो हम लोग देख लेंगे, ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, सोयाबीन से। देखिए जो प्रोटीन का जो सर्वोत्कृष्ट जो स्रोत होता है वह सोयाबीन होता है। तो क्वेश्चन नंबर छः का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है, निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समूह कौन सा है? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछता है कि मच्छर द्वारा फैलने वाले रोग कौन कौन से हैं। तो ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग, मियादी बुखार, हैजा और चिकनगुनिया। देखिए जो हैजा होता है वो होता है दूषित जल और भोजन से, तो ये आपका ऑप्शन नंबर वन गलत हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, मलेरिया, एच I V AIDS और डेंगू। तो देखिए डेंगू और मलेरिया तो होते हैं मच्छर काटने से, लेकिन जो एड्स नामक बीमारी होती है वो मच्छर काटने से नहीं होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर दो गलत हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर थ्री की बात करें तो एचआईवी, डेंगू और हैजा। देखिए मैंने पहले ही बताया कि एचआईवी जो होता है वो मच्छर के काटने से नहीं होता है, और हैजा की बात करें तो ये होता है दूषित जल से, तो ऑप्शन नंबर थ्री भी आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया। देखिए ऑप्शन नंबर फोर सही है क्योंकि मलेरिया जो होता है वो मादा एनोफिलीज से और डेंगू जो होता है वो एडिज मच्छर के काटने से होता है। चिकनगुनिया भी जो होता है मच्छर के काटने के वजह से ही होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मच्छरों के प्रजनन की रोकथाम के लिए ठहरे पानी पर तेल डालने की सलाह दी जाती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि देखिए जब मच्छर को रोकने के लिए जब बाढ़ वाले इलाके जो होते हैं उनमें जब बाढ़ ख़त्म होती है तो काफ़ी ज़्यादा सड़न पैदा हो जाती है। तो उस सड़न को रोकने के लिए, मच्छर का जो प्रजनन है उसको रोकने के लिए क्या होता है कि मिट्टी का तेल या फिर केरोसिन का जो यूज़ होता है उसको करते हैं। तो वो उसका यूज़ क्यों किया जाता है, तो ऑप्शन देख लेते हैं। मच्छर तेल की परत में फंस जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि मच्छर तेल की परत में फंस जाते हैं। ऑप्शन नंबर दो देख लेते हैं, तेल ऑक्सीजन की आपूर्ति को काट देता है जिससे मच्छर का प्रजनन थम जाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर टू सही है क्योंकि जब भी हम लोग जो ठहरा पानी है उस पर केरोसिन डालते हैं तो जो ऑक्सीजन की जो आपूर्ति होती है वो रुक जाती है और मच्छर का जो प्रजनन दर होता है वो थम जाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रीना आम पसंद करती है, वह इन्हें जाड़े के लिए संरक्षित करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? देखिए किसी चीज़ को संरक्षण करना ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है सीटेट के लिए। तो हम लोग देख लेते हैं, रेफ्रिजरेटर में संचित करना, आम अगर हमें पसंद है तो उसको हम हम लोग रेफ्रिजरेटर में कब तक संचित कर सकते हैं, ज़्यादा दिन तक संचित नहीं कर सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर वन आप लोग का गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो देखते हैं, अचार और आम पापड़ बनाना, ये आपका ऑप्शन ठीक है, ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा क्योंकि अगर हम लोग अचार बना दें आम का तो काफ़ी दिन तक क्या सालों तक चलते हैं और पापड़ भी इसी प्रकार से सालों तक चलते हैं। तीसरा ऑप्शन है जूस तैयार करना और वायुरोधी डिब्बे में संचित करना। हम लोग कितना भी वायुरोधी डिब्बा का यूज़ कर लें लेकिन उसमें बैक्टीरिया और वायरस का अटैक हो जाता है तो ये ख़राब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री भी आपका गलत है। चौथा ऑप्शन है प्लास्टिक के थैले में रखना। पहला तो ऑप्शन ये गलत हो गया क्योंकि किसी भी खाने वाली चीज़ों को प्लास्टिक के थैले में नहीं रखना चाहिए, तो अगर हम लोग रखते भी हैं तो वो काफ़ी दिन तक नहीं चलेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर भी आपका गलत हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, इस पौधे की पत्तियां हैं इस पौधे में पत्तियां हैं जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है। इसके बीज से तेल प्राप्त किया जाता है। यह पौधा है। देखिए एक पेड़ के बारे में बात कर रहा है, बोल रहा है कि जो इसकी पत्तियां हैं हम लोग क्या करते हैं, सब्जी के रूप में यूज़ करते हैं, और जो इसका बीज है उसको तेल के रूप में यूज़ करते हैं। तो इनमें से वो कौन सा पौधा हो सकता है? तो सरसों, पालक, नारियल, बंद गोभी। देखिए बंद गोभी जो होती है उसकी हम लोग उसको हम लोग सब्जी की तरह तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके बीज से हम लोग तेल नहीं निकाल सकते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर फोर गलत हो गया। ऑप्शन नंबर थ्री है नारियल। नारियल जो होता है उससे हम लोग तेल निकाल सकते हैं, लेकिन उसकी पत्तियों का हम लोग सब्जी नहीं बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री भी आपका गलत हो गया। ऑप्शन नंबर टू है पालक। पालक पत्ती का हम लोग सब्जी बना सकते हैं, लेकिन इसके बीज से तेल नहीं निकाल सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर टू भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर वन है सरसों। देखिए सरसों का जो पौधा होता है उसकी पत्ती होती है गांव में, उसको हम लोग सब्जी की तरह यूज करते हैं और जो बीज होती है उससे हम लोग तेल निकालते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जी जरूर खाने का सुझाव देता है। यह मरीज किस रोग से पीड़ित होना चाहिए? देखिए कोई अगर मरीज है उसे आंवला, गुड़, हरी पत्तेदार सब्जी इत्यादि खाने के लिए बोला जा रहा है, इसका मतलब यह है कि उसके अंदर लोहा की कमी है, मतलब आयरन की कमी है। आयरन की कमी है तो उसको कौन सा रोग हो सकता है? मलेरिया। मलेरिया नहीं होगा क्योंकि मलेरिया तो मच्छर को काटने से होता है। मादा एनोफिलीज मच्छर जब काटता है तो उससे क्या होता है? मलेरिया होता है। ऑप्शन नंबर टू है एनीमिया। देखिए जो एनीमिया है वो क्या होता है कि जब रक्त में आयरन की जब कमी हो जाती है तो एनीमिया रोग हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही हो जाएगा। तो जब हमें गुड़, आंवला और हरी पत्ती खाने का सलाह दिया जाता है, इसका मतलब उसको एनीमिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर दो सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। किसी बीमारी के निम्नलिखित लक्षणों पर विचार कीजिए। इसमें कपकपी के साथ बुखार आता है, इसमें बार बार पसीना आता है, इसकी दवाई एक पेड़ की छाल से बनती है, यह रोग मच्छर से होता है। तो देखिए अगर यह रोग मच्छर से होता है तो वह डेंगू भी हो सकता है, मलेरिया भी हो सकता है, चिकनगुनिया भी हो सकता है। तो इसका ऑप्शन तीनों सही हो सकता है। लेकिन यहाँ स्टेटमेंट में बोला गया है कि एक पेड़ की छाल से, अब पेड़ की छाल हमने मलेरिया वाले टॉपिक में पढ़ा हुआ है कि जो सिनकोना की जो पेड़ होती है उसकी छाल से क्लोरोक्वीन नामक दवा बनाई जाती है, वो मलेरिया नामक रोग में काम देता है। तो इसका ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर टू सही है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
पीलिया, पोलियो, आंत्र ज्वर रोग कैसे फैलते हैं? यहाँ तीन रोगों का नाम दिया गया है और पूछ रहा है कैसे फैलते हैं, पीलिया, पोलियो और आंत्र ज्वर। पहला ऑप्शन है मच्छरों से, दूषित जल से एवं भोजन से, मक्खियों से, कृमियों से। देखिए मच्छरों से तो हमें क्या होता है, डेंगू होता है, मलेरिया होता है, चिकनगुनिया, ये सब होते हैं। लेकिन दूषित जल और भोजन से क्या होता है, ये तीनों रोग हो जाते हैं। पीलिया, पोलियो और आंत्रज्वर जो होता है वो दूषित जल एवं भोजन से होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रोटीन क्यों आवश्यक है। देखिए प्रोटीन क्यों आवश्यक है, ऑप्शन देख लेते हैं। बीमारियों से बचने के लिए, शरीर की वृद्धि के लिए, शरीर को ऊर्जा देने के लिए, उपरोक्त सभी। देखिए जो प्रोटीन होता है वो सिर्फ और सिर्फ शरीर की वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बीमारियों से बचने के लिए इसका कोई रोल नहीं होता है और ऊर्जा देने के लिए इसका कोई रोल नहीं होता है। प्रोटीन जो होता है वो हमेशा शरीर की वृद्धि के लिए ही यूज़ होता है। बीमारियों से बचने के लिए हम लोग विटामिन्स लेते हैं और शरीर को ऊर्जा देने के लिए हम लोग कार्बोहाइड्रेट जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज ये सब हो गया, उसको हम लोग लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर टू सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्न निम्न में से किस बीमारी के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। देखो जो डीपीटी का जो टीका है वो तीन बीमारियों के लिए लगाया जाता है, जिसमें टिटनेस, काली खांसी और डिप्थीरिया, तीनों में यूज़ होता है डीपीटी का टीका। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। डीपीटी का टीका टिटनेस, काली खांसी और डिप्थीरिया तीनों के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये तो था आज का हमारा वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।